अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफ़ात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा जल्दी से बनने वाला गर्मा गर्म सूप जिसका नाम है chicken noodle soup. बहुत ही डिलीशियस और चटपटा सा बनता है। सर्दियों के मौसम में कभी-कभी मन करता है ना कि ऐसे जल्दी से गर्मा गर्म कोई सूप बना दे या बना ले क्विक वाला, बस ये वो है क्विक वाला सूप है। आप चाहें तो बारिश के मौसम में भी गर्मा गर्म सूप पी सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सूप बनाते हैं आज का। चलिए, एक पतीले के अंदर तकरीबन डेढ़ लीटर पानी डाल दीजिए, साफ पानी। अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ तीन चार कली लहसुन की, दो लौंग और दो तीन काली मिर्च, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और पाव किलो चिकन की चर्बी निकाल ली। दो तीन पानी से धो के मैंने ये पानी के अंदर डाल दिया और इसमें उबाल खिला लीजिए फास्ट आंच पर। जब अच्छा उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके इसे ढक कर कुछ देर तक पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती। कुछ देर बाद जब चिकन हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और चिकन के पीसेस को एक एक करके निकाल लीजिए। अब आप चाहें तो पूरी तरीके से छान सकते हैं। ये जो स्टॉक है, ये अभी हमें स्टॉक मिला है ना, तो ये पूरे स्टॉक को आप छान सकते हैं। बट मैंने तो क्या किया, छन्नी ली और इस तरीके से घुमाया तो जो भी साबुत साबुत सारी चीज़ें थी वो आ गई। अब आप चाहें तो हल्का सा इसे प्रेस कर सकते हैं और जो भी कस है इसका निकाल सकते हैं और इसे फेंक दीजिएगा। तो ये हमें मिल गया है स्टॉक। और साइड पर ये जो चिकन पीसेस है इसे बहुत अच्छे से हाथों की मदद से या फिर आप ये चम्मच और कांटे से श्रेड कर लीजिए इस तरीके से। और ये हमें चिकन भी मिल गई, तो इसे साइड पर रख दीजिए। ये चिकन स्टॉक के अंदर एक छोटा चाय का चम्मच चिली सॉस डाल दीजिए, दो छोटे चाय के चम्मच विनेगर और दो छोटे चाय के चम्मच टमाटर सॉस, डेढ़ छोटा चाय का चम्मच सोया सॉस। मेरा वाला लाइट है तो मैंने डेढ़ डाला है, आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच ग्रीन चिली सॉस। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और मिक्स कर दीजिए। अभी हमने पूरी तरीके से सॉसेस नहीं डाले, आगे जाके एडजस्ट करेंगे। अब आप देख सकते हैं मैं यहाँ दो छोटे चाय के चम्मच टमाटर सॉस एक्स्ट्रा डाल रही हूँ, एक छोटा चाय का चम्मच रेड चिली सॉस भी डाल देती हूँ। अब ये मैं मिक्स कर लेती हूँ। अब आपके ऊपर है आपने कितना डालना है। नमक डाल दीजिए, ज़रा ध्यान से डालिएगा क्योंकि हमने इसमें डाला है हाँ स्टॉक के अंदर। इसे बहुत अच्छे से एक उबाल आ जाने दीजिए। तो मैं पीछे रख देती हूँ और फ्रंट साइड पे मैंने थोड़ा सा मक्खन डाल दिया एक फ्राई पैन के अंदर और उसमें थोड़ा सा तेल भी डाल दीजिए। जब मक्खन बटर यानी कि मस्का मेल्ट हो जाए तो यहाँ पर डाल दीजिए बारीक कटा हुआ लहसुन दो छोटी चाय के चम्मच। वैसे ये आधे छोटी चाय की चम्मच है ना, तो मैंने चार बार डाला। इसे डालकर बार बार चलाते हुए एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। फास्ट आंच पर रखिएगा। जब फ्राई हो जाए एक मिनट में तो एक मीडियम साइज की प्याज बारीक कटी हुई डाल दीजिए और उसे भी फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए एक दो मिनट तक फ्राई कर लीजिए। वैसे मेरा जो तवा था ना बहुत गर्म था तो मैंने पहला वाला स्टेप स्लो पर ही किया, लेकिन आप फास्ट पर ही करिएगा। चलिए, जब प्याज को एक मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैंने तीन चार ये कॉर्न्स आते हैं ना बेबी कॉर्न्स, उसे बारीक बारीक काट कर डाला है और एक मीडियम साइज़ की गाजर को आप देख सकते हैं बारीक बारीक काट कर उसे डाल दिया है। नमक डाल दीजिए इसके हिसाब से और वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए और वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल दीजिए। चला लीजिए और चूल्हा मीडियम आंच करके इसे एक मिनट तक पका लीजिए। जब एक मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और चिकन डाल दीजिए और चिकन डालकर भी एक डेढ़ मिनट तक पका लीजिए। मतलब टोटल दो तीन मिनट तक आप पका लीजिए ये सारी चीज़ों को चिकन डालकर। जब दो तीन मिनट हो जाए तो इसे हटा दीजिए और वहाँ साइड पर जो रखा है ना उसमें उबाल आ चुका है। तो यहाँ पर जब उबाल आ गया है तो मैं इसे हटा देती हूँ और वो जो पतीली ये साइड पर ले लेती हूँ। बढ़िया सा स्टॉक के अंदर उबाल आ चुका है। साइड पर तीन चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्नस्टार्च को मैंने बहुत अच्छे से पानी के अंदर मिक्स कर लिया, थ्री फोर्थ कप पानी के अंदर और उसे घोल बनाकर इसमें डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम पर रख लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। उसी से उबाल आने से पहले ही मैंने जो सारी सब्जियां साइड पर फ्राई करके रखी थी वो भी मैंने सारी डाल दी। और ये जो फ्राई पैन है इसके अंदर थोड़ा सा हमारा सूप चलाकर फिर से इसमें डाल दीजिए क्योंकि जो भी चिटका हुआ हो सारा मिल जाए ना हमें, और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब अच्छा उबाल आ जाए तो मैंने यहाँ पर थोड़े से ये लिए हैं noodles. अब आप चाहें तो हाका noodles लें, जो नॉर्मल noodles आते हैं वो वाले, या फिर आप मैगी noodles भी डाल सकते हैं, या फिर आप स्पेगेटी भी डाल सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है आपने कितना डालना है। तकरीबन मैं आपको बता दूं तो मैंने 75 ग्राम्स डाला है। अब इसे मीडियम आंच पर बार-बार चलाते हुए पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक नूडल पूरी तरीके से गल नहीं जाते। तकरीबन 6-7 मिनट लगेगी। नमक एडजस्ट कर लीजिए अगर लगे तो। और मैंने यहाँ सॉसेस भी एडजस्ट किए। दो छोटी चाय के चम्मच मैंने यहाँ फिर से टमाटर सॉस डाला और दो छोटी चाय के चम्मच red chilli sauce डाला। ये टोटली ऑप्शनल है, आप आपके हिसाब से जो आपको लगे आप वैसा एडजस्ट कीजिएगा। मिक्स कर लीजिए। मुझे थोड़ा सा काली मिर्च का भी पंच चाहिए था तो मैंने वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च को भी डाला है। ये टोटली आपके ऊपर है, आपने नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बढ़िया सा थिक हो चुका है और हो रहा है। क्यों? क्योंकि आपने एक तो कॉर्नस्टार्च कॉर्नफ्लावर डाला है, उसका स्लरी डाली, और दूसरा ये जो आपने ये noodles डाले ना वो उस डालेंगे और वो पकाएंगे ना तो जो ग्रेवी है वो automatically as it is thick हो जाएगी। अभी भी इसमें ये चीज़ की संभावना है कि आप एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर डाल सकते हैं, बट मैंने नहीं डाला। चूल्हा मैंने कर दिया बंद। मैंने जब सर्व किया था तब मैंने वहाँ साइड पर रख दिया था, जिसे चाहे वो डालकर खा सकता है। अब बात की एंड में जो भी मैंने एडजस्टमेंट्स किए वो सारा आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा chicken noodle soup. आप चाहें तो सर्दियों में गर्मा गर्म बना के खाएं, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही झटपट है। आप चाहें तो बारिश के मौसम में ओ हो हो गर्मा गर्म ये सूप मिल जाए तो मज़ा आ जाए, बहुत ही मज़ा आएगा आपको बनाकर भी खाकर भी। गर्मा गर्म इसे प्याले में निकालें और सर्व करें। वैसे मैंने सर्विंग के टाइम पे थोड़ी सी श्रेड करे हुए जो चिकन थे वो साइड पर रख दिए थे प्रेजेंटेशन के लिए, वो मैं डालकर सर्व करूँगी। और साइड पर है ना, सर्विंग के टाइम पे मैंने विनेगर और रेड चिली सॉस साइड पर रखा था, जिसे डालकर खाना चाहे वो खा सकता है। अब अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। और सारी चीज़ें जो खटास, मिठास और जो भी बैलेंस करने की चीज़ें हैं और स्पाइस है, नमक है, अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा इस रेसिपी में। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।